Hello my dear friends and family, आज की वीडियो जो है वो एक क्वेश्चन का आंसर है अगेन, जो कि पिछली वीडियो से अराइज हुआ कि जैसे कि मैंने आपको पिछली बारी टेक्निक बताई थी कि आप कैसे अपने Thoughts को या अपने आप को अपने में ही सीमित करके रख सकते हो कि जो भी बाहर हो रहा है वो बाहर ही होता रहे, बट आप अपने आप को अंदर अपने पीस को इनसाइड में अपने अंदर में मेंटेन करके रख सको। बट इसके बाद एक क्वेश्चन जो अभी अभी आया वो ये है कि अगर ऑलरेडी कोई थॉट है हमारे पास और हमारे दिमाग में कुछ ऐसा चल ही रहा है जिसको कि हम वहाँ से प्लग आउट नहीं कर पा रहे हैं, तो हम हम उसको कैसे अपने जहन में से निकाल के बाहर फेंकें। तो इसमें क्या है कि सबसे पहली कंडीशन ये है कि आपको अवेयर रहना ज़रूरी है कि आपके mind में कोई ऐसा थॉट चल रहा है जिससे कि जो कि पेन को क्रिएट कर रहा है। उसमें आपको उस कंडीशन में जब आपको वो पेन फील हो रहा है या आपको ये लग रहा है कि मुझे गुस्सा आ रहा है या आपको ये लग रहा है कि मेरे साथ ऐसा बुरा हुआ है या इस इस बंदे ने मेरे साथ life में अच्छी चीज़ें नहीं की हैं, एक्स वाई जेड जो भी स्टोरी आपके mind में चल रही है, तो आप अपनी ये दो फिंगर्स लेके अपने mind में यहाँ पे ऐसे रखो, हेड पे ऐसे रखो और एक ट्रस्ट के साथ कि वो जो थॉट है वो आपने इन फिंगर्स के थ्रू बाहर निकाल दिया। आप उसको बोलोगे कि I don't want this thought in my head, और आप उसको निकालोगे ऐसे करके और जाके उसको पानी चलते हुए पानी के अंदर अपनी दो फिंगर्स को आप वॉश कर दोगे विद सेइंग that कि I am washing that thought from my mind, from my body and from my soul. और आप इस चीज़ को, इस प्रैक्टिस को जब करोगे तो you will feel, और इसको करने के बाद आप एक चुटकी बजाओगे और बोलोगे कि आई रिफ्रेश my mind. और जैसे ही आप इस चीज़ को करते हो तो you will feel that कि जो थॉट था वो आपके mind में से निकल गया और आपको एक रिफ्रेशमेंट की फीलिंग आएगी। But this thing you have to do with the trust, क्योंकि जब हम किसी चीज़ को करने की इंटेंशन देते हैं, जब हम किसी चीज़ को ट्रस्ट और फेथ के साथ करते हैं तो उसका हमें हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता ही है। और लास्ट थिंग जो आप बोलोगे, आप ये बोलोगे कि thank you universe for helping me to to delete this thought from my mind. आपको ये तीन स्टेप में काम करना है। फर्स्ट is that कि आपको यहाँ पे हाथ रखना है और बोलना है कि I am just taking off this thought from my mind, और उसको निकाल के आपको उसको वॉश करना है। वॉश करते वक्त आप ये बोलोगे कि मैं इसको वॉश कर रही हूँ from my body, soul and mind. और फिर उसके बाद आपको thank you करना है universe को कि I thank universe helping me to delete this thought out of my mind, body and soul. आप जितना ज़्यादा अवेयर रहोगे, जितना अपने अंदर रहोगे, उतना आपको अपने Thoughts के बारे में पता चलेगा। और जैसे जैसे जो जो Thoughts ऊपर आते जाएंगे आप उनको डिलीट करते जाओगे या उनको वॉश करते जाओगे, means this is a process of deleting, wash करते जाओगे तो आपको बहुत पीस बहुत पीस महसूस होगा अंदर कि आप उस चीज़ को कर रहे हो और कर पा रहे हो जो कि हमें सच में अपनी life में उसी वक्त कर देनी चाहिए थी जब वो थॉट पहली बार ही हमारे mind में अराइज हुआ। And thank you so much for hearing me, thank you so much for asking so many questions. मैं सारे Questions का आंसर ट्राई करूँगी कि देती रहूँ हमेशा। And take care, stay blessed, stay happy, stay at home. Bye, see you soon.